नमस्कार, आज गुरुवार है, तारीख 10 फरवरी, माघ माह शुक्ल पक्ष और नवमी तिथि, और आप देख रहे हैं वोकल न्यूज़ शहडोल। सबसे पहले आज के प्रमुख इवेंट्स पर नजर डालते हैं। विधानसभा चुनाव के पहले फेज में पश्चिमी UP के 11 जिलों की अट्ठावन सीटों पर वोटिंग होगी। PMmodi उत्तराखंड के श्रीनगर गढ़वाल में रैली करेंगे। यहाँ 14 फरवरी को वोटिंग होनी है। राहुल गांधी उत्तराखंड में रहेंगे। इस दौरान वे गढ़वाल और कुमाऊं में जनसभाएं करेंगे। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत पश्चिम बंगाल जाएंगे। उनका ये दौरा 17 फरवरी तक चलेगा। UP में विधानसभा चुनाव के पहले फेज की वोटिंग से 12 घंटे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाव वाले पांच राज्यों में जीत का दावा किया। एक इंटरव्यू में उन्होंने लखीमपुर खीरी कांड और परिवारवाद के अलावा राहुल गांधी के सवालों पर भी बात की। उन्होंने कहा कि जो सुनता ही नहीं उसे मैं कैसे जवाब दूं, वे बात बात पर संसद छोड़ देते हैं। वहीं कर्नाटक सरकार ने हिजाब विवाद के मद्देनजर बेंगलुरु में स्कूल कॉलेजों के 200 मीटर के दायरे में लोगों के जमा होने पर रोक लगा दी है। ये पाबंदी दो हफ्ते तक रहेगी। हाईकोर्ट में इस विवाद पर लगातार दूसरे दिन कोई फैसला नहीं हो सका। सिंगल बेंच ने ये केस बड़ी बेंच को रेफर कर दिया है। कर्नाटक के उडुपी से शुरू हुए हिजाब विवाद में नोबेल विजेता मलाला की एंट्री हो गई है। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि हिजाब पहनी लड़कियों को कॉलेज जाने से रोकना भयावह है। भारत के नेताओं को मुस्लिम महिलाओं को हाशिए पर जाने से रोकना चाहिए। वहीं मुंबई के ग्लेनमार्क कंपनी ने कोरोना मरीजों के इलाज के लिए नेजल स्प्रे लॉन्च किया है। जी हाँ, इसे कनाडा की दवा कंपनी सैनिटाइज की मदद से तैयार किया गया है। दावा है कि इस दवा से 24 घंटे में वायरल लोड में चौरानवे प्रतिशत और 48 घंटे में निन्यानवे प्रतिशत कमी आई। दवा दो मिनट में वायरस को खत्म कर देती है। वहीं टीम इंडिया ने वेस्टइंडीज को दूसरे वनडे मैच में चौवालीस रन से हराकर तीन मैचों की सीरीज में दो शून्य की बढ़त बना ली है। वेस्टइंडीज की जीत के लिए दो सौ अड़तीस रन बनाए थे। जवाब में टीम ने एक सौ तिरानवे रन ही बना सकी। भारत की ओर से प्रसिद्ध कृष्णा ने चार विकेट लिए। भारत ने वेस्टइंडीज को लगातार ग्यारहवीं वनडे सीरीज में हराया है। वहीं नेपाल सरकार की एक सीक्रेट रिपोर्ट लीक हो गई है। इसमें बताया गया है कि कैसे चीन नेपाल के दो सरहदी इलाकों पर कब्जा कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक चीनी सेना घुसपैठ कर इस इलाके में इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रही है। चीन के दबाव में नेपाल सरकार और उसके अफसर कुछ नहीं बोल रहे हैं। वहीं देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के छह लाख पाँच हजार एक सौ अट्ठावन मामले मिले हैं। एक हजार दो सौ अड़तीस लोगों की मौत हुई है और एक दशमलव सड़सठ लाख मरीज ठीक हुए हैं। वहीं सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं की टर्म टू परीक्षा 26 अप्रैल से होगी। सब्जेक्ट वाइज डेट शीट का ऐलान जल्द होगा।
ट्रैकिंग के दौरान पैर फिसलने से 48 घंटे भूखा प्यासा फंसा रहा 20 साल का युवक, सेना ने उसे बचाया। वहीं केंद्र उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण CCPA ने भ्रामक विज्ञापनों, अनुचित व्यापार व्यवहार के लिए Naptol, ऑनलाइन शॉपिंग और सेंसोडाइन के खिलाफ आदेश पारित किया। भारत में विज्ञापन बंद करने के लिए दिए आदेश। धन्यवाद। आज की खबर में बस इतना ही। यदि आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और यदि फ़ेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो ज़रूर करें।